इस्टे डूप में एक बार आपका फिर सस्वागत है मेरा नाम है प्रकास के असरवानी और मैं आपको वीडियो के इस सेरी में पढ़ा रहा हूं प्रिवेस एर के कोश्चन पेपर जिसमें कि हम देख रहे थे रेजिनिंग एन एप्टिट्यूट के कोश्चन जो कि प्रिवे क्या जाते हैं कैसे कोडिंग के कोश्चन के जाते हैं आज हमारी उसी के आगे सीरीज कंटीनी हो गए हैं और अगर इससे पहले आपसे एक फोलीजी रिक्वेस्ट है अगर आपको वीडियो पसंद आया करें तो उससे कमेंट सब्सक्राइब जरूर बताया करें और अपने तो चलिए देखते हैं आज का पहला कोशन पहला कोशन आपका है इसका देखिए हमने पेशलेवारी बताया है कि इसका आमने एक डिडिकेटिड वीडियो बना रखा है अगर आप उसको एक बार एक वीडियो देख रहेंगे मां तो एक वीडियो है करीब 25 मिनट का होगा तो आपका पूरा concept clear हो जाएगा blood and relationship का फिर आपको कोई भी problem नहीं होगी blood and relationship related इस topic पर ठीक है तो चलिए ये question पढ़ते देखिए क्या लिखा है जॉन ने कहा शोरेन मेरी दादी की एकलोते बेटी की बेटी है देखिए एक जॉन है इसको पॉस्ट्व माल लेते हैं क्योंकि मा पापा एकलोते बेटे की बेटी है यानि पापा की बेटी है यानि क्या होगा इसकी बहन हो गई तो यही इसमें पूछा था कौन शोरेन ठीक तो पूछा है क्या relation है शोरेन जान से कैसे संबन देते बहन हो गई इसकी कितना easy question आया blood and relationship अगर आप मेरा वीडियो देख आप्शन से हो गया option number a सही हो गया इसमें लिखा असिश्टर और option number a किस पर है option number a पर इसका कौन से option तहीं हो जाएगा option number d सही हो जाएगा थीकि 2016 में हमने पहले बताया option पर option पूछे जा रहे थे तो इसके लिए अब त्यार रहे गाए इस बार देखते है अगला question फिर से blood बहुत ज़्यादा important topic अटीपी पॉइंट आप दो से वीजय सर्मीला से कैसे संब्गदीत है यदि वह उन्हें अपनी मा के मा की एकलोती यदी वह उन्हें अपनी मा के मा की एकलोती पोती की बेटी की रुम में पर्चा कराता है चले देखिए क्या बोला है वीजय सर्मी य यहां पर स्टेशन है थोड़ा सा आवाज आती ही कई बाट रेन की तो उसके लिए फड़ा माफी चाहेंगे थोड़ा बीजविच में आएगी आवाज तो इदेखी विजय हो गया और उन्हें अपनी मा की मा इसकी मा बना देते हैं मा की मा की इकलोती पोती इसकी इकलोती पो और यह विजय है तो विजय क्या हो जाएंगे बाई इनके ममी के भाई है तो क्या हो जाएंगे मामा नहोंगे तो यह विजय क्या हो जाएगे सर मीला के मामा हो जाएंगे तो कौन सा option number D हो गया maternal अंकल donald इदे की थोड़ा से था थोड़ा सा थ्यान देना था वीजाई ने बोला था तो वह मां की एकलोती पोती की बेटी है ठीके तो हो जायेगा मेरे तब्य देखे इतनी खराब है कि फसीना आ रहा है दवा खाएं इस वज़े से फिर भी हम आपकी क्लास लेनी कोशिस कर रहा है कि मिस नहों क्लास आपकी चलिए देखते हैं अगला कोश्चन हमारा क्या है बारा मीटर और सत्रा मीटर लंबे खंबे जमीन पर सीधे खड़े रहे बना देते हैं इसको देखे क्या बोला है एक बारा मीटर का खंबा है एक सत्रा मीटर का खंबा है ठीक है यह बारा मीटर का है यह सत्रा मीटर का है उनके पैरों के बीच की की दोरी भारा मीटर ये भी बारा दी हुई है इसका बना दिया तो उनके सीर्स छोडोन की बीच की दोरी ग्यानद करना है कैसे कीसे निकले गातला हिए न अगर यह बारा यह पांच तो यह क्या जाएगा तेरा हुगा यह तो दिया वाए इसका कौन से होगा अप्शन नमबर सी सही हो जाएगा चलिए अगरा देखते हैं यह question है आपका, पहले जोड़े में दिये गए सब्दों को, विकल्पर समद्री जोड़े चुनना है देखिए, क्या दिया हुआ है, loin को रोर दिया हुआ है, देखिए, lion क्या करता है, आउल की आवाज कैसी होगी, यह पूछा गया है, देखिए, पूरा-पूरा English का खेल है, चलिए, एक-एक option, सारे option deal कर लेता है, वैसा तो इसका answer आपको बता देखिए, आउल की जो आवाज होती है, उसको बोला जाता है, हूट, उल्लुक के वाज को क्या बोला जाता है, हूट, ठीक है, तो इसका option कौन सा सही हो जाएगा, option number C सही हो जाएगा, ठीक है, लेकिन औ लेड़ी है, या कुत्ती का वाज को क्या बोलते है, हूट, ठीक है, उसका लिखा है, ग्राउट लिखा है, ग्रूंट बोलते हैं इसको, इसको आप ग्राउंड से रिलेट कर लिए, ग्राउंड से रिलेट करके आप इसको याद कर सकते हैं, ग्रूंट जो होती, यह होती, स किसके सुवर्की उस्वर्क on क्या बोलते हैं और हूत हमảiए बता दिया जैसे हूड को बोलते है उल्लु की यावाज को क्या बोलते है धिया हूब εár लाश्ट अपंट दिया हूए और इक option number 6 हूँ जाएगा, हो, अगला question देखते हैं क्या है हुआ है, अगला question है, संकौड् स्रिभोच का छेटफल, 30 बर मिटर दिया गया है, अधार दिया हूए है, बेस निकालना है, आएए देखते हैं क्या है, question एक बना लेता है संकौंड दृफच, इसमें दिया हुआ, इसका छेदफल दिया हुआ, कितना area इसका दिया हुआ है, 30 meter square, ठीक है, आधार उसका क्या है, 7 meter अधिक है, किस से, उसकी उचाही आधार से 7 meter अधिक है, आधार मान लिए हमने x, तो उचाही कितनी हो जाएगी, x प्लस 7 हो जाएगी, यह दिया हुआ question में तो पुछा है, उसका अधार यह नि, x की value फाइल करना है, तो देखिए, समकोर त्रिभूत का छेदफल क्या होता है, half, base, बड़े height, तो क्या हो जाएगा, half, base कितना x है, height कितना x प्लस 7 है, equal to कितना दिया हुआ है, 30 दिया हुआ है, area दिया हुआ, अब देखिए, एक option दिया है, कि direct आप x की value option के throughput करिए, और जल्दी जल्दी answer लाने की process करिए, तो चलिए पहला ही question चेक करते है, 5 meter यहां के रखके देख लिए, एक पांच रखेंगे, 7, 5, 12 हो जाएगा, 2 से काट देंगे, 6 आ जाएगा, और यहां पर भी 5 रखते हैं, किता च्छे पंचे 30, जी की पहला ही option सही हो गया, करके देख लिए, एक बटे 2, 5, 7, 5, 12, कितना जाएगा, 2 से 6 हुआ, 6 पंचे 30, देकी equal हो गया, इसका मतलब क्या, x कितनी रही होगी, पांच रही होगी, अगर आप option की through जाएगे, तो देखें कितना जल्दी आगे, बाकी आप इसकी quarterly question भी चलिए, अगला question देखते हैं, अगला question है, sorry, multiplication का, देखें, multiplication, इस question को आप बैरक कर सकते हैं, जैसे आप देख रहे हैं, multiply कराना है किसका, 3.26 into 7.2 का multiplication कराना, एक तो है कि आप multiply कर लिए उसको हमें करने ही जुरूत नहीं, ठीक है, clearly, दूसरा चीज जो हम इस question में बताने जा करते हैं, इसका unit digit है, unit digit क्या होता है, एक digit कर बतना, suppose अगर हमने लिखा है 12, इसकी unit digit अगर हम पूछेंगे, तो आप इन दोने उजोर दीए, 2, 1, 3, unit digit क्या हो जाएगी, इसको बोलते है, अगर हम लिखते है 48, इसकी unit digit लिखेंगे, तो कितना 8,012 होता है, लेकिन 12 को वापस क्या लिख देंगे, 3 लिख देंगे, इस तरह करने जा रहे हैं, इसको सीख लिए, इससे आपको ना time बज जाएगा, गुड़ा भाग करने में, पेपर में simply question आता है, तो इसी हो जाएगा, देखी कितना जल् ग्यारा, ग्यारा मतलब क्या होगा, दो हो गया, इधर देखें, साथ दो नौ, यह नौ लिख गया, और नौ दो नहीं, अठारा, और अठारा को वापस क्या लिख सकते हैं, नौ लिख सकते हैं, यानि unit digit क्या आ गई इसकी, इस question की, नौ आ गई है, और हम अब option में जाएग ऐसे कौन सा option है, जिसकी इनौ digit 9 है, तो चलिए option कितनों देखते हैं, जिल्दी जिल्दी, पहला option दिया है, देखी, 20.342, add करिए, 3.25, 4.9, 2.11, 11 मतलब 2, नहीं होगा, क्यों क्योंकि 9 आना चाहिए था, तो पहला option गलत हो गया, दूसरा देखते है, 3.472, 3.5, 4.9, 9, 2.11 ग्यारा साथ, 18, देखिए आगे, 8.9, एनि, option number इसका कौन से होज़े, सही हो जाए, option number भी सही हो जाए, आप नीचे भी करके देख लिए, नीचे किसी का भी 9 नहीं आएगा, आई करके देख लेते हैं, जिससे आपको फोला साथ, प्रूप हो जाएगा, तो यहां से क्या हो 2, 1, 3, 4, 3, 7, 3, 10, 2, 12, मतलब 3, नहीं बिला, तो एक ही option है, जिसमें क्या unit digit same हो गई, किसके question की unit digit के बराबर, यह बिल्कुन विसी type को question है, जैस साइंस भी आप नहीं देखते है, question के लिए सब लिए क्या करते हैं, उसकी unit, जो होती ही, उसको same करते है, centimeter को question तो centimeter में लगा करेंगे, देखेंगे आप question का, यह multiplication का बहुत असान तरीका है, इस से कौन सरी हो जाएगा, option number 2 सरी हो जाएगा, क्यों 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 इसकी unit digit, सेम थी, 99 थी, ठीक है, आप गुड़ा करके कर सकते हैं, आपकी मर्जी, चलिए अगला question देखते है, अगला question है, आपका trigonometry से, height and distance है, यह question बोला है, पी की लंबाई 5 फीट है, एक आदमी है पी, उसकी लंबाई 5 फीट है, और उसने ध्यान दिया कि उसकी परचाई की लंबाई 7 फीट है, इधर से सन आ रहा होगा हमान लिया, उसकी परचाई बन रही कितना, 7 मीटर, यह बन गई 7 मीटर, ठीक है, दूसर कि स्कूल की इमारत की परचाई की लंबाई 42 मीटर है, अब बोला है कि उसकी इमारत की लंबाई बताये, जब की परचाई की लंबाई 42 मीटर हो, तो यह question पूस्ता गया है आपसे, तो देखिए, यहां से हम theta की value निकाल लेंगे, उसी theta को यहां पर रख देंगे, क्योंकि एंगल तो सेम ही होगा sun का, sun तो एक ही जगह है, क्योंकि सेम टाइम की बात कर रहा है, तो इस वज़े से theta सेम हो जाएगा, और x की value हो फाइन कर लेंगे, तो यहां से देखिए theta क्या हो जाएगा, tan theta equal to 2 हो जाएगा, क्या है, x बटे 42, tan theta की value यहां से रख देंगे, 5 बटे 42, 8, 42, 65, 30, 0 to 2 कितनी आ गई, 30 meters आ गई है, meter पेदी, feet पेधी आ गया, तो 30 feet हो गई, इसकी इबायद की लंबे, 30 feet की सा option पर है, option number C कर रही हो जाएगा, easy question था, वा देखा होगा, अपना बहुती दिए है, चलीए अगला question देखते है, अगला question facet simplification का, इसको भी आप uniti जादा है इसको बहुत जादा है देख रहे हैं क्या दिया है का क्ली तो हो जाएगा 28 25 25 25 और 18 एक इसका एंसर होगा कौन से अपशन नमबर बी पर दिया हुए बहुत इजी question था टाइम देनी के रूप नहीं और option number B किस में दिया हुए option number A पर दिया हुए इसका कौनसा option चाहँ है option number A से पर दिया हुए चलिए अगला question देखते है अगला कोश्चिंन है logical का इन पर सा कुश्चिंन देखी मुझवारी कोश्चिंन हो जाएगा यह तो दिया हुआ है विहार रिलेटिव है पट्ना से तो गुज्रात रिलेटिव होगा खिस से तो भाई पट्ना क्या है विहार के राजधानी है तो क्या पूछा गें आप से कौन से option से जाएगा option number A सही हो जाएगा गांधी नगा स्वारी बहुत स्वेटिंग हो रही है क्योंकि दवा खाए हुए है तो चलिए इसको लगानी दिरूत नहीं गुद्रात की राजदानी गांधी नगा सिंपल सा question तर चलिए अगला question देखते हैं अगला question है नाव का आएए देखते हैं एक नाव धारा की विरुद्ध दिशा में शहर से x से y सहर की ओर जाती देखें यह y सहर हो गया यह x हो गया मान लिया इधर से इधर आती है ठीक है विरुद्ध है इसको इंक्लाइन गनाए कि धारा को य पनाज आ रहा है िअल्टी दिशा में वैढ़ा है ठीक है चलिए और धारा की दिशा में वापस Y से X की अधर आती है इधर से इधर पे ले जाती फिर इधर इधर आती है योदी स्थिर पानी में नौ की गति चालिस हो नौ की गति दा रहती है इतनी दस किलो मीटर पर ओड तो यह तो बुरी यातरा की और यह वहाद ही यह बहुत ही लोगो पता होगा आवसत तो फार्वला क्या होता है 2xy divided by x plus y होता है बहुत ही simple तफ़ार्मुला होता है यानि यह 2 x की वैलू 30 y की वैलू 50 divided by 30 plus 50 यह करना था यह 80 हो गया तरहीये जल्दी बहुत ही simple करना कोश्यन था दो 30 50 80 यहां से कट दिया यहां से 4 आ गया और यह कुछ कट रहा है पचासते यह कितना हो गया 500 को आदा 55 होता है और 75 का आदा कर दीजे अकितना हो जाएगा 35 सतर निसाड़े संशी सही हो जाएगा साड़े सेंपिर के एक ट्यम पीच और यह था इसका और बहुत ही इजी कॉस्च्छन था ऐसा नौ से लेटर ऐसा टफ कोई कोश्चन ने था एक ही नौ से लेटर बात थी जब आप विरूद जाएंगे तो माइनस करना होता है और जब आप धारा की इसा में चलेंगे तो प्लस करना होता है कि आपको पता होगा उम्मीद है ने चली अगला कोश्चन आ गया अगले कोश्चन की लिए एक ट्रिक सीखीजे दिख़ा होगा आपको क्वेश्चन में देख देख दिया हुआ है क्वेश्चन दिया हुआ है और पूछा गया है नीचे दिया गया ऑप्सिन में कौन सा ऑप्सिन इसमें रख दे जिससे कि यह सही होगा तो देखिए एक चिद्धान रखते हैं तो फड़ा सा लॉजिक लगाई है इधार लिखा है कि आप होट्टी गल दसंबलों में कुछ नहीं है इसका मतलब क्या होगा डिवाइड किस पोजिशन पर आसकता है आप खुद सोचिए अगर हम यहां पर लगाएंगे तो भी दसंबलों में आ जाएगा यहां पर लगाएंगे तो आप उस पर जाएगे जिसमें पहले आप्शन पर दिया हो यानि कि किसमें दिया है स आप्शन नमबर डी चेक करिए चली लगा के देखते है टीफोर डिवाइड वाइड बारा आगे क्या दिया है प्लस शिक्स करके देखिए बारा सत्य चौरासी साथ गुड़े पांच प्लस 6 साथ पचे 35 प्लस 6 एक्तालिस रूप हो गया तो यह ट्रिक थी इस को करने कि कि जल्दी करा जाके अधिकतर लोग आप लोग सारे चेक करते हैं और आप्शन नमबर डी पर दिया है तो आप यह ट्रिक अपनाया करिए कि डिवाइड कहां पर रखा जाए डिवाइड वहीं पर आएगा जहां पुरा-पुरा डिवाइड हो जाए तो इस ते आपको जो इल नीचे दिए गए कथन के कुछ निस्कर्ष दिए गए थीख है आपको इन कतनों को सत्य मानना है लो पर फिर चीजए या निधारित करना है कि दिए गये इनस करसों में कौन से कथन accessed की बोला है भारत में जून सितंबर बरसाथ का मोसु रहे मलाया। थीक है, ठीक है फुर्ण हमेसा इन चार महीनों के दोहरान बारिस होती है अब लीजिए हमेशा बोल दिया हमेशा की देखिए statement की अगर आप बात करेंगे तो यह हमेशा वड़ गलत करती है अगर सिप question तब बारत में इन चार महीनों के दौरण बारिस होती है तो तो बारत में बारिस होती है ऐसा हम नहीं हो सकती है इस साथ तो बहुत ज्यादा हुई है तो यह भी सीधा सीधा गलत हाला कि यह पको practical logic नहीं लगाना है लेकिन इस question के साथ से ऐसा question हो जाए तो इसमें कौन से हो जाएगा आप्शन नमबर दी सही हो जाएगा ना ही पहला सकत है ना ही दूसरा सकत है दोनों के दोनों क्या है गलत ठीक है चलिजी question का अगला question देख सभी क्लम क्या हुआ किताबे बना दिया यह हो गया कलम और यह गहीं क्या किताबे चलिए अगला question क्या बोला है सभी किताबे मेज है सभी किताबों क्या कर दिया मेज बना दिया हमने यह हो जी मेज ठीक है आगे आते निसकर्स में देखते है सभी मेज कलम है सभी मेज कलम है ना गलत हो गया मेज के अंदर थोड़ी मेज को उल्टा बाहर है पहला अफिन गलत हो गया क्या हो गया गलत हो गया बी पर आते हैं कुछ मेज कलम हां कुछ मेज कलम है रहे कि जो इस रीजन में आरी कुछ मेज कलम भी सही हो गया अगला देखते हैं सभी किताबे कलम है सभी कि किताब नहीं है कोई कोई का फिर लॉजीटी की नहीं आ है तो होगे आप से नॉमर भी और और सारे घलब है इसका कौन से होगे अप्शन अबर भी कुछ में इस वर लेगा बांक तारे घलत है चलिए अगला कोशन देखते हैं अ बहुत ज्याद करना है कि इसका इसको इसको यह बता है तो छोटे बड़ा या तो बड़े से चोटा लिखते हैं चलिए सब्सें चोटा क्या है 71, 72 है, 72 कितने बार एक बार एक बार एक बार है, 72 है, फे देखे तीनीतितर दिया हुए, है ये ہत्र कितने बार दिया हूआ city aftar लिखें जञे दो बार अगे देखें क्या दिया हूगा इसनार दुन दुन एक बार दो बार दूब़ 17 Commence 75 कितने बार है हैppeam sorry क्या से स्वार ये अफंटुन एक दू थे नियो त्ञी क्या दिया हूगा आहिफि लिए सबसे जादा है जिसकी आवरती सबसे ज्यादा हो यानि सबसे ज्यादा कौन आई हो पचिकतर आए हुआ इस पर उलगते हो जाएगा बहुत ही सिंपल सा कोशन ते लिखा नहीं जाता यह कोशन बस उसी वह देखके स्क्रीन देखके लगा दिया जाता है तो इसका नुमबर सी से जाएगा तो प्रक्षाने में जादा टाइम लगता है फॉल करने में बिलकुन कुछ सेगंड लगते ह ठीक है चलिए अगला कोशन देखते हैं दिया हुआ है प्लस का आर्थ है इन्टू माइनस का सब्सक्राइब दिया हुई कोशन आपने देखने होंगे पहले से भी तो बताना है आपको 35 माइनस पाट प्लस शे बुड़े साथ का मतलब क्या होगा ठीक है उपर से देखते है माइनस को क्या लिखना है है माइनस की मीनिंग दिए है ब्लस का क्या मतलब दिया और यहां इनाप्शन नमबर 20 का सब्सक्राइब का सब्सक्राइब